जी कह फोर आज के लेक्चर का अगास करते हैं लेक्चर नमबर हमारा 23 अज चैप्टर 4 को हम कंक्रूड करने जा रहे हैं इंशाल्लह आज के लेक्चर में हम क्या स्टडी करेंगे हम एक हमारा last concept जो है वो discuss करेंगे वेजरिंग एग्रिमेंट और फिर प्रैक्टिस क्वेस्टन की डिस्केशन करेंगे लर्निक अब्जेक्टिव 8, 9 और जो आज स्टडी कर रहे होंगे 10 इसके भी और फिर इसके बाद हम टाइम हमारे पास होगा अगर इंचाल्ला तो mcqs की डिस्केशन आज ही कर लेंगे ठीक है अगर mcqs की डिस्केशन आज ना हो सके तो यह आपकी home assignment होगी आपने attempt करके आना है और फिर कल इसको हम discuss करेंगे पहले previous lecture में से कोई question पूछा चाहते हो तो पूछ लेजिए previous lectures में हमसे कोई हमें्हें पढ़ा था agreement in state of trade agreement इस तीटल लीगल प्रोसीडिंग्स इसमें लीगल पोसीडिंग्स एक्जेंपल समझागी आपको जब और अपस में मिलके कहती हैं हम रही करेंगे केस फाइल करेंगी रही किसी है कि used in तो भी बैलेड है और अगर कहें कि केस चल्डावा कोड में और हमने आपस में आउट ओफ कोड सेटल्मेंट कर ली वह भी बैलेड है यह एग्रिमेंट इस्टेट ऑफ लीगल प्रोसीडिन्स के रूल थे जो केस सेडी में टेस्ट करता है इसी तरह एक पार्टी दूसरे को प हो यहां से फिर वैलिड प्रोवाइड प्रोवाइड रिस्टिक्शन रिजनेबल होनी चाहिए ऐसा नहीं कि हम दूसरे बंदों को कह दे कि तुमने अब सारी उमर ही काम नहीं करना ऐसा नहीं कि दूसरे बंदों को कह दे कि पूरे पाकिस्तान में कहीं पर भी काम नहीं करन यह agreement in state of trade का rule था, यह clear है न आपको, और इसमें कोई problem नहीं आगे चलें, next हम concept study करते हैं, wagering agreement, wide agreements में एक एहम agreement है, wagering agreement, wagering agreement का मतलब क्या है, जूआ, wagering का मतलब क्या है, जूआ, पहले सबसे पहले सो डिफाइन करता है, कहता है अगर दो लोग आपस में, बैठ के यह फैसला करें, कि किसी चीज के होने या ना होने पे, एक पार्टी दूसरे पार्टी को payment करेगी, किसी चीज के होने या ना होने पे, एक पार्टी दू इंट्रेस्ट कोई ना हो पार्टीज का उसमें रियल इंट्रेस्ट कोई ना हो जैसे फर्ज किजिए अगर मैं नहीं कहता हूं आप मुझे मोटर सेकल देंगे तो मैं आपको 50,000 प्या दूँगा agreement to give money in case of happening of something है वो क्या कि यह बाइक देंगे क्या यह वेजरिंगा agreement है यह वेजरिंगा agreement क्योंकि इसमें पार्टीज का रियल इंट्रेस्ट है लेकिन अगर पार्टीज का रियल इंट्रेस्ट ना हो जैसे आज बारिश होगी तो मैं आपको 10,000 पे दूँगा अगर बारिश नहीं होई तो आप मुझे दीजिएगा इनमें पार्टीज का रियल इंट्रेस्ट है कोई कोई रियल इंट्रेस्ट नहीं है यह वेजरिंग एगरिमेंट है फेयीमेन अणणा रियल इंट्रेस्ट नहां हुए फ सम Bjृ एगर बारिश होई ऑपको और हैमें दी तुम पैसे देना और है क करें बारिश को पर दो नहीं तरह में पैसे दोंगा अगर ना ओपता हुई तो तुम मझे पैसे देना नोन को अच्छा मुझे बताये मैं और भाई ये दोंगों मैश देख रहें पाकिस्तान जीता तो मैं तुम मैं पैसे दोंगा अगर अगर आश्ट्रेलिया जीता तो तो मुझे पैसे देना प्ताइए वेजञिंग agreement है कि नहीं बिरुक आखर लेकिन अगर कि हमारा समें कोई अश्रीलिया को दी जाएगी अब भुपताइए यह वेजरिंग एक्रिमेंट है कि नहीं क्यों नहीं है क्योंकि इनमें पार्टीस का रियल इंटरस्ट है तो वेजरिंग एग्रिमेंट का मतलब टू पे सम वैल्यूएबल थिंग ओन हैपनिंग और नॉन हैपनिंग ऑफ सम्थिंग ठीक है इन विच पार्टीस दू नॉट है रियल इंटरस्ट इस तरह गैंब्लिंग गैंब्लिंग भी होते है वह भी वेजरिंग है और इस तरह लॉट्री बगारा थिक है यह भी वेजरिंग एग्रिमेंट ही है चोटे होते हैं आपको पर्शियां होती थी निकालते थे कभी कोई टॉफिया निकलती थी कभी बिस्किट निकलते थे वह बैसिकली लॉट्री की बहुत ही बेसिक किसम थे ब्रॉड लाट्री नंबर ले ल पार नहीं लेकिन वैसे इस तरह की जो लॉट्री स्कीम होती है यह वाइड होती है तो यह वेजरिंग एग्रिमेंट समझ आए आपको क्या है एग्रिमेंट टू पे सम वैल्यूबल थिंग तो अधर पार्टी उन हैपनिंग और नॉन हैपनिंग ऑफ संधिंग इन विच प पर क्राइटेरिया होता है कि यह नाम मिलेगा यहां कि आप लॉट्री में लेकर लाट्री तो पुरा अंदाजी होगी जहां तक मेरी इंडस्टैंडिंग यह लॉट्री में आता क्योंके इसमें बिसीकली आपने बैक एड पे शापिंग की हुई है तो वह एक इंसेंटिव में मिलेगी और सिर्फ परची हरीद के आप उसमें अपनी करवा रहे हो तो उस बैकएंड पर ट्रांजक्शन नहीं है तो उस सूरत में यह लॉट्री होगी और वेजरिंग अग्रीमेंट में आज जाएगी अच्छा बेजिंग की रूल क्या है सिंपल होला क्या सुघेयरिइग एगृमेंट वाइड है इभी है मैं HK तुम्हेंट की तरह charging competition involving game of skill prize competition जब इनाम कोई competition होता है उसमें इनाम दिये जाते है competition कैसा होता है किसी game of skill का जैसे ख़बार में बाद बाद आपने देखा होगा वो quiz आता है अगर आप इस quiz को fill करें और सही हुआ तो आप को इनाम मिलेगा यह prize competition है जिसमें आपकी skill का इमद्धान है यह वेजरिंग agreement नहीं है दो players अनके दिर्माद में मैच होता है जीतने वाले कोई नाम मिलेगा यह वेजरिंग agreement नहीं है जीतने वाले को हारने वाला पे करेगा यह भी game of skill है ना basically game of skill है यह भी वेजरिंग agreement में नहीं है game of skill है ना और इसी तरह अगर horse race में अच्छा horse race में सुन ले एक यह होता है horse race हो रही है हम बाहर बैठे हैं और हम कहते हैं जी अगर यह वाला गोड़ा जीता तो मैं तुम्हें 10,000 दूंगा अगर दूसरे वाला गोड़ा जीता तो तुम मुझे 10,000 देना यह वेजरिंग है लेकिन अगर इनाम यह हो के 10 गोड़े दोड़े हैं और उनमें जीतने वारे गोड़े को इनाम मिलेगा यह वेजरिंग agreement नहीं है क्योंकि यह basically game of price competition है रेस है तोड़ लगी है price competition है game of skill है उस पर इनाम मिलेगा तो यह difference में रखेगा अगर पार्टीज का रियल इंट्रेस्ट हो उस सुरत में वेजरिंग agreement नहीं होता लेकिन जो पार्टीज बाहिर बैटी आउंसाइडर्स वह अगर agreement करें इस तरह का वह वेजरिंग बताईएं जो के वेजरिंग agreement में नहीं होगी एक winner of horse race ठीक है गोड़ों की race लगी है और उसमें जो जीतेगा उसको इनाम मिलेगा वो भी वेजरिंग agreement नहीं होते हैं कोई भी competition हो जाए कोई क्रिकट हो जाए कोई और खेल हो जाए लोड़ हो जाए इसमें जो जीतने वाले को इनाम मिलेगा वह वेजिंग agreement नहीं होगा वो प्राइज competition होगा competition का प्राइज वो देखें फस्ट से लेपाइज चाहे टॉप थ्री पोजिशन को प्राइज दें चाहे टॉप टैन को दें इस से फरगने पड़ता अगर किसी को प्राइज दिया है competition की वजह से क्योंकि उसने competition में participate किया और उसमें कोई position नहीं तो उस बेस के ओपर जोई नाम दिया जाएगा वह वेजिंग एग्रिमेंट इसको जरा टेंटी वोके सुनिएगा पहली से मैं यह पता है हम पढ़ रहे हैं वेजिंग एग्रिमेंट लेकिन यहां पर यह नहीं दोना चाहे कि मैं एक इंड है में कि में नधन सेट Master हम अलॉफल ब sinners ना जिसमें लंवाड़ बाजा़ चोड़ी साथ आठैम की लिस्स ही तो यह जो अग्जेंपल अक्ट है तो यह जो एफ्ए यह सारे के सारे ओर समक्ला ए लिए इससलीं इसको लिए नहींग है यह हैं यह में और बा 마음 के जितने अनलाफिल وाइड अग्रिमेंट्स ने भी होता है इसे लिए ही हेडिंग में एफक्ड ओ वेजरिंग अग्रिमेंट्ट नेहीं लिखा हला कि बेजरिंग एग्रिमेंट् idea हैं लेकिन लिए रूल लगेगा लेकिन लिदय के वाइड एग्रिमेंट पर भी अप्लाई होगा जैसे आप इन भाइचान को पैसे देते हैं और इन्हें कहते हैं कि इसका मर्डर करते हैं ठीक है क्या यह वेजरिंग एग्रिमेंट है नहीं है लेकिन अल्लाफुल है बताएए जो कंसेट पढ़ने जा रहे हैं इस फिर ट्र इन लिगल एग्रिमेंट जितने भी हैं वो चाहे इन लिगलिटी एड टाइम ओफ कंट्रेक्ट हो चाहे बाद मेरा है इस से फरक नहीं पड़ता कोई से भी इनिशली या सबसीक्वेंट जो इन लिगल एग्रिमेंट जितने भी है वो वाइड अच्छा यह तो इसली समझ आ जाती है तो आपने पहले से बड़ा हुआ है एल लिगल एग्रिमेंट वाइड अगली बात उया है और अगली बात किया है उगलेट्रल एग्रिमेंट सारा इसका मतलब है इनिगल एग्रिमेंट के ऊपर जो धूसरा कोंट्रेक्ट डिपेंडेंट होगा एगर वारेग्जेंबल अगर मैं इसे कहूँ कि हम ऐसा करते हैं चोरी जिकारी करके पैसे इकठे करते हैं पर उसके बाद चोरी जिकारी से तोबह करके न तो हम कोई अपना ट्रेड का बिजनेश शुरू करेंगे अब यह बेसिकली जो एग्रिमेंट क्या है यह वाइड है चोरी चुकारी वाले एग्रिमेंट वाइड इसके बाद फर्स कीजी एक सार हमने चोरी चुकारी की पकड़े दे गए उसके बाद बिजने शुरू किया पार्टनर्शिप का और यह मेरे सारे पैसे लेके भाग गए क्या यह मैं इसे पैसे रिकवर करवा सकता हूं नार्मल कोई पार्टनर्शिप में से पार्टनर पैसे लेके भगे ना तो हम रिकवर करवा सकते हैं लेकिन इसमें रिकवर क्यों क्योंकि जो पार्टनर्शिप का अग्रिमेंट था यह बेस कर रहा था कोलेडरल था डिपें माइनर की शादी का एगरिमेंट वैलिड है कि वाइड है आपके आद एक्जेंपर पताए थी कि माइनर के बाप ने किसी परस्टन से लोन लिये यह कहके यह कहके कि माइनर की शादी करने है यह आपको कंसर्प समझाया था इस पर्मिटिट गूड डिफीट प्रिवियन ओफ काम है अब है इसमें में एग्रिमेंट लोन सुर्में यह मेंनर की शादी आ उसके उपर डिपेंड करई लोन मिलेगा तो मैं की यहादी जो collateral agreement है, collateral agreement चाहे independent होते तो valid होते हैं, लेकिन जब वो collateral to wide agreement होगे, तो खुद भी wide होगे, तिसरा, no remedy is allowed, अगर कोई party violation करती है, तो दूसरी party उसके लाब कोई legal action नहीं ले सकती, यह illegal agreements का rule होता है, जैसे यह भाईजर नें से कहें, कि आप हमारी shop पे आएं, एक लाख का AC खरे दें, इन्होंने एक लाख की payment कर दी, दूसरी party ने AC deliver नहीं किया, क्या पहली party पैसे वापिस ले सकती है, ले सकती है, बिल्कुल ले सकती है, लेकि फर्ज कीजिए, पहली party ने दूसरी को पैसे दिये, और कहा, कि तुम ऐसा करो, तीसरी party को murder कर दो, दूसरी party ने पैसे ले लिए, इसका murder नहीं किया, क्या पहली party दूसरी से पैसे वापिस ल of action legal course of action available नहीं हो गोस पार्टी के लाव जिसने लिगल agreement की लाव का एक महावरा है वो यह कहते हैं सिर्फ साफ हाथ कानून का दरवाजा खटखटाएं क्या कहते हैं सिर्फ साफ हाथ clean hands कानून का दरवाजा खटखटाएं तो जिसने दूसरे को मारने के लिए पैसे दी हैं क्या उसके हाथ साफ हैं क्या उसको कानून की मदद लेनी चाहिए अपने agreement कानून कहते हैं नहीं हम इसको किसी किसम की कोई मदद नहीं देगे यहीं समझा रहा है no remedy is allowed neither damages nor restitution ना पैसे वापिस मिलेंगे ना damages और ना ही हम वो क काम करने को क्यांगे जिसका agreement हुआ है कि तीनों concept समझागे illegal agreement या वेजिरिंग का इसका मतलब फ़र्ज कीजिए छोड़ी से example दीजी एंड पे मेरी और इन भाई की शाय तो लग गए कि आज जो मैच होगा वो पाकिसाल जीते का कि अस्रेलिया जीतेगा हम दोनों ने पैसे जमा करवा दिए इनको यह बाई जार पैसे लेके निकल गए क्या हम इनके खिलाफ legal action ले सकते हैं क्यों ने ले सकते illegal agreements में कोई remedy remedy means course of action कोई remedy लाउड नहीं होती हमारे पास कोई course of action नहीं है हम कानून की मदद नहीं ले सकते अब कोई question पुछना हो तो पूछ ले है कि सम टाइम ऐसा होता है कि जो जिस पार्टी के साथ collateral agreement किया जा रहा तो उसको नहीं पता जैसे एक बाप ने माइनर की शादी करने के लिए लोन लिया तो अगर लोन देने वाले को पता है किसे माइनर की शादी की जाएगी तो फिर ये वाइड हो गया लेकिन अगर उसे नहीं पता कि इस लोन से क्या काम किया जाएगा तो फिर ये क्या होगा वैलिड होगा कोई शू नहीं है आप फर्स कीजिए कि आप छुरियां बेचते हैं मैं आपकी दुकान में शुरी लेगा और आके इन भाईजान ने असाइनमेंट नहीं की थी इनको मैंने मुझे तो पकड़ी पकड़ेगी है मैं तो में में कॉंट्रेक्ट है ना क्या इनको पकड़ेंगे के नहीं पुलिसिस को पकड़ेगी के नहीं डिपेंड करता है क्या इनको पता था कि इस चुरी का इसनमाल क्या किया जाए अगर तो मैंने इने कहा था क्या ऐसी चुरी देना कि ना जो बंदे को बस जखमी करें उसको पता चल जाए ठीक है बाकी को शदीद नुकसान ना कहुंचाए इनको अगर मोटिव का पता था तो इसको पकड़ेगी वरना नहीं पकड़ेगी तो उसी तरह अगर हमारा एग्रिमेंट ऐसा है जो के लोन ले रहा हूं उससे लेकिन उसे मैंने काम क्या करना है मैंने ऐसा एग्रिमेंट करना है जिससे लोगों को नुकसान पहुंचेगा तो मेरा ये वाला एक्ट तो क्लेटरल ट्रांजेक्शन वैलिड है और अगर नॉलज है फिर वाइड है क्वेस्टन में क्लियरली वह बता देता है आपको इस बारे में बेफिकर रहे हैं कि क्लेटरल ट्रांजेक्शन क्या थी में ट्रांजेक्शन क्या थी ये भी बताएगा और अगर पुछना ना बता कि थर्ड पार्टी को पता था कि नहीं पता था आपने जूम कर लेना पता था नॉर्पनी क्वेस्टन की इंफर्मेशन ऐसी होती है में इंदाजा हो जाता है क्लियर होगे अच्छा लास्ट गार्डियन माइनर पे जो पैसे खर्च करता उससे रिकवर करवाने का हक है के नहीं है बेसिक निसेस्टी वाला पॉइंट याद है अच्छा माइनर ने लगाया जुआ और हार गया अब गार्डियन ने अब वह पार्टी घर पे आ गई लड़ाई जगडा कर रही है गार्डियन ने माइनर ने जुए की रिकम लगाया थी वह अपनी जेव से अदा कर दी थर्ड पार्टी को जिससे जुआ लगाया था क्या गार्डियन को ये पैसे वापस मिलेंगे नहीं मिलें यहीं समझा रहा है कि कह रहा है कि अगर बी के साथ वेजिरिंग एग्रिमेंट किया मिस्टर रे हार गया मिस्टर रे की पास पैसे नहीं है किसी भी दूसरे बंदे ने अगर मिस्टर रे की हालत देख के उसकी जुए की रिकम अदा कर दी तो दूसरा बंदा क्या मिस्टर रे की प्रॉपरिटी से या मिस्टर रे स से लेगली वो पैसे रिकवर करवा सकता है ला कते हैं नहीं करवा सकता है गार्डियन ऑफ माइनर हो या किसी डिसीज्ड का रिपेजेंटिटिव कोई फोट हो गया मर गया उसके जो लीगल रिपेजेंटिटिव है वो हो यहां कोई माइनर का गार्डियन हो कोई भी बंदा हो दोनों मेसियान के लावा भी कोई हो अगर वो किसी की जुवे की रकम अदा करता है अगर वो कोई पेमेंट करता है जुवे की रकम की तो उसे वो रिकवरी नहीं करवा सकता उसे रकम की रिकवरी नहीं करवा सकता समझ आ रही है? क्योंकि लाग करता हम जुए को प्रोमोट नहीं करेंगे ठीक है आपका कोई कजन है फार एक्जेम्पल वो आपके सामने आ गया है बहुत परिशान है रो रहा है आपने पुछा क्या हुआ उसे का मैं जुए की रिकम लगा बैठा हूँ अब मैं घर नहीं जा रहा हूँ क्योंकि घर वो बंडे जuard अज़या पैसे रहने लिए आपके दिल में तरसा आया आप ने कहा को हुए की जुए की रिकम हरे हो बन जेता हूं आपनि भी पैसे दा कर दीए क्या आप उस से कर आवर कर आसकते हैं कि इसको किसको करने है कि स्टिफिंग क्रिमिनल प्रॉजिक्यूशन का केस नहीं है कि नहीं क्रिमिनल क्रिमिनल क्रिमिन कि स्टिफिंग प्रॉजिकुशन की कंडिशियां अब अपलाई होती है कि इसमें कोई कराई करता था और हम उसके ल Instagram लोगों को नहीं बताएं में तुम्हारा जुर्म किसी को नहीं मताएं इन इसमें मेरा निख्याल स्टिफिंग करें अब जोए जोड़ा है तो आपको पैसे देने को इसने को इस को माधा डिखे असल चीज है और स्टेफ़ ऐगा और करें होना अगर स्टिफ्लिंग क्रीमिनल प्रोजिकुशन कि example में, exam में ये example नहीं लिखेंगे exam में नहीं लिखेंगे अगर आप खुद समझते हैं कि उससे concerned link हो रहा है और आपको समझ आ जाती है link करके, तो फिर कर सकते है exam में बाराल नहीं लिखेंगे clear होगे बेजरिंग तो बताइए जरा quickly एक मिनट के अंदर हमने वेजरिंग में क्या सीखा, वेजरिंग अगरिमेंट क्या होते है लेकिन कौन से वेजरिंग अगरिमेंट है जो जो बजाहिर वेजरिंग रखते हैं असर में वेजरिंग नहीं है price competition वाले यानि जो मुकाबले होते हैं और horse से लेकिन जाद रखे अगर इनमें पार्टिस का रियल इंट्रेस्ट है ना तो भी यह वेजरिंग नहीं है अगर रियल इंट्रेस्ट नहीं है तो फिर जैसे दो पहलमान लड़ रहे हैं आपस में हारने चिते वाले कोई नाम मिलेगा सो ठीक है वैलिट है तो बीजरिंग हो जागा है और एक कि अगर बश्रिंग की पेयमेंट को फर पार्टी करती bicycle स Apple पार्टी करते यह this को इतना नाम या थर। कोई हो गीक हो जाना क्या मेरा क्वेशन सिंपला क्या जो भी प्राइज पगरा देने की बात हो रही है यह और नाम देने की बात हो रही है जो खेल रहे हैं यह अधर दन की डिय्प्तर ज़ात हो और घर से उपर दो यहीं है तो यह सुच्छ दुसाहसाiene तो यह दो भी रिकवरी नहीं कर सकते हैं चलिए यह हमारा कंसेट था चोटा सा अब पास्ट की तरफ चले चलिए यह पास्ट की तरफ चलते हैं अच्छा पहले एक स्ट्रोड ने क्वेस्टन पूचा है क्या क्वेस्टन था आपका दुबारा पूचेगा स्पेकुलेटिव बिजनिस वेजरिंग होता है के नहीं होता अच्छा पहले तो स्पेकुलेटिव बिजनिस समझ ले क्या होता है स्पेकुलेटिव बिजनिस ही है के फर्ज कीजिए आज मुर्गी का रेट क्या है 300 300 300 फर्ज कीजिए अब ईद आने वाली है ईद के करीब रेट बढ़ जाएगा ठीक है अगर मैं इनसे कहता हूँ मुझे आज आज आप 300 के हिसाब से 5 किलो मुर्गी दे दे चिकन दे दे यह स्पेकुलेटिव नहीं यह स्पेकुलेटिव यानि मैंने अंदाजा लगाया कि कल रेट 400 का हो जाएगा और मैं आज इनके साथ एगरिमेंट कर लेता हूँ आप मुझे 300 के लिहास से मुर्गी दे दीजी वो कहता अच्छा ठीक है आज नहीं मैं कल दे दूँगा लेकि रेट 300 लगेगा क्योंकि आज हमारा अगरिमेंट हो गया मैंने का ठीक है यह स्पेकुलेटिव बिजनिस नहीं है स्पेकुलेटिव बिजनिस क्या है कि मैं इनके साथ एगरिमेंट करूँ कि भाई आज मुर्गी का रेट 300 कन्फर्म मैं कल 400 रपे हो जाएगा अगर कल 400 रेट हुआ ना तो आप मुझे अब मैं यह एगरिमेंट नहीं कर रहा कि साड़े 300 के लिहासे ही मुर्गी सप्लाई कर देना मैं एगरिमेंट क्या कर रहा है कल 400 हुआ ना अगर मैं तुमसे आज 5 किलो मुर्गी खरीदता 10 किलो कर ले 10 किलो मुर्गी खरीदता आज 3.500 है कल 400 रेट है अगर आज मैं तुमारे साड़े 300 के लिएगरिमेंट कर लेता तो मुझे 500 रुपे का फाइदा होता कल ऐसे ही है समझा रही है अगर तो मैं इसे पैसे दे के मुर्गी ले ले लेता हूँ ये स्पेकुलेटिव विजनिस नहीं है लेकिन अगर मैं इसे ये कहता हूँ कि आज 3.500 है कल कंफर्म मैं 400 होगा अगर कल 400 रेट गया ना तो आप मुझे अपने हाथ से 500 दे दीजिएगा मैं आपसे मुर्गी नहूँगा मैं सिरफ पैसे नहूँगा 500 दे दीजिएगा लेकिन अगर रेट 300 पे गया तो फिर मैं आपको 500 पे अदा करूँगा अब इसमें चुके रियल इंटरेस्ट पार्टी का नहीं है रियल इंटरेस्ट कब होता अगर मुर्गी खरीदी है देखे अगर मैं बकाइदा मुर्गी खरीता ना और मुझे उसमें 500 का फायदा होता वो स्पेकुलेशन नहीं थी अगर ये मुर्गी बेचते और 300 पे रेट चला जाता और मुझे नुकसान होता वो स्पेकुलेटिव बिजनिस नहीं था लेकिन अगर मैं इनसे कहता हूँ के जी रेट के डिफरेंस से सिरफ हम जब रेट बड़ेगा कम होगा हम चीज बाइ सैल नहीं करेंगे एक दूसरे के साथ हम सिरफ प्राइस को अड़जस्ट करेंगे कि साड़े 300 से उपर रेट जाए तो आप मुझे पैसे देना मुरी का रेट साड़े 300 से नीचे जाए तो मैं आपको पैसे दोंगा ये स्पेकुलेशन है ये वेजरिंग एग्रिमेंट है तो स्पेकुलेशन बिजनिस जो होता है ये वेजरिंग एग्रिमेंट है कलियर हुई ये बात अच्छा अब चलते हैं क्वेशन के तरह पाटेंटिव है चलिए पहले अजर ले अजर पर बिजनिस इन डाट लोकालिटी तरी अजर पेड हिम रुपीज मन थाओजन अजर स्टॉब इस बिजनिस बट मजर दिडन पे हिम दा प्रॉमिस्ट मनी कैसे वाइड है कैसे बिजनिस नहीं खरीद रहा है क्योंकि पैसे दे रहा है बिजनिस नहीं खरीद रहा है या गुडविल नहीं खरीद रहा है तो ये एग्रिमेंट वाइड है अच्छा एग्रिमेंट वाइड होने का मतलब समझेगा इसका मतलब यह है सारस मार्किट में आ सकता है एक लियर बी अदियल सैल हीज बेकरी टू बदर विद गुडविल बिजनिस साल कर दिया गुडविल के साथ फार पीस हंड़र थाउन एंड अग्रीज नॉपने बेकरी एनिवेर इन पाकिस्तां अच्छा यह वैसे अगर यहां तक रहता ना यहा अगर यह होता है इन डाट लोकालिटी इन डाट रिजन इन डाट सिडी फिर यह वैलिड होती रिस्टिक्शन क्योंके रिजनबल होती पूरे पाकिस्तान में कह रहे हैं काम नहीं कर रहे हैं तो यह वह दूरब लीड होती अज甚麼 सी समय बिजने स्याइश्ट में बिजने स्मेद्श हैं ल सत्व हैशिए घुली में नहीं करेगा बक्ती बात है वालेड है क्योंकि restriction एक तो यह के sale of business या goodwill का case है और दूसरा restriction reasonable restriction reasonable है यह एक period से पता चलता है हमें कितने साल की restriction है और दूसरा इलाके से अरिया से हाँ किसी और नाम से कर सकता नहीं नहीं यह similar business नहीं कर सकता किसी और नाम से भी similar business नहीं कर सकता कोई और business कर सकता जोली का छोड़के books का शुरू करना चाहे वो कर सकता D. Shabir joins the firm of Bashir and Munir who deal in spare parts at the mall Lahore. Shabir agrees that after leaving the firm he will not carry on similar business at the mall for two years. reasonable है नहीं section? चाहे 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 हैं चाहे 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 चाहें next question under 24 under the providence of contract I tend to have to comment on the validity of following agreements पहला अनवर agrees to sell sugar to Bashir and both agree that in case of breach of contract by any party none of them will go to the court agreement in state of legal procedure बी आजम किव बाबर पीश हंडर्ड थाउजन एजे लोन फार वन येर एंड अग्रीज डापर फेल्स तू रिटरन दा लॉन आजम मस्थू विदिन टू येर्स अधर्वाइस बाबर विल नॉट वी लाइबल ये यादा कोंसी प्रविजन थी जो लिमिटेशन पीरियड को कम कर दे लॉन ने जो पीरियड बताया है कि इतने ऐसे में आप लीगल एक्शन ले सकते हैं अगर कोई पार्टी उसको कम कर दे तो वो क्या है वो वाइड और इस केस में इसका मतलब है कि लिमिटेशन पीरियड क कितने हैं थीजिक है तो यह हुаж कि ना इनी यह मतलब किया Walking का यह मतलब है आजम पैसे लेनी सकता में यह यह जो प्रुवियन है नहीं दो साल वार यह वार्य का पूरा agreement नहीं वोई यानि वो अभी भी आजम रिकवर करवा सकता है कितने सालों में तीन सालों में यह बात जहन में रखेगा जब कोई एक illegal जब जो ऐसा agreement हो लेने देने का properties वगरा का उसमें कोई एसी प्रवियन अगर जो कि लॉक एगेंस्ट हो तो ला सिरफ उस प्रवियन को रूल आउट किया करता है दूत्यम संबर्स काओ द आटिश संब क्रवार का शेरी आटी कास्व एक पहली प्रवियार में मोद।े रु कंच हैंँ PसM छुड जोढरे में में जोला कर्ष ना जोड़ी इंस यह लिए यह बातार स कोट्त में काओ cleaner खेगें ने रिक्मियाग अई करत अम बें they decide that the matter shall be taken to district civil courts as per law but no party shall appeal against the decision to high court अपर कोट में अपील नहीं करेंगे वाले रहे एक एग्रिमेंट इस्टेट अफ लिगल प्रसिटिंग्स तो नहीं है नहीं क्योंकि जो लोगर कोट में तो जा रहे हैं अब डिसींट कर्माने के लिए Next 25A Nightmani Lま to forming a contract agree that in case of breach by any of them the matter shall be referred to an arbitrator mutually selected by them they also agree that only the amount of damages as may be vExed आप ऑश wires बैब प्रेटर शल इस्टेविक पेमल इस गरिमेंट जोंडर को लोगर को लोगर प्रेटर कीया है agreement पलिए इसा किया जा सकता है बहुत सकता है आप से पार्टी में सुला हो जाए तो कोड क्या करती है केस को क्लोज कर देते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन सबसे अच्छा क्वेस्टन आज के लेक्चर का सबसे अच्छा क्वेस्टन क्वेस्टन नम्र कौन सा यह 26 यह एंड वाले 22 आरा क्या लिखा होगा है अंचल रिसेंट्लीमा राष फर इंडिपेंदेंट्ट्री इंगेज इन दा बिजने सबसेंगें विएज दूनों इंडिपेंडेंट्री मिठाई बेजते थे एलवेज सेशन पर मनसूर incurred a loss due to competition मनसूर को नुक्साम था आरिफ in view of his friendship with मनसूर agreed to move his business to the old city area आरिफ ने कहा चाहा मैं अपना business old city area में ले जाता हूँ दूसरे लाखे में they reached an agreement that आरिफ would not engage in any competing business with मनसूर ठीक है कि वो bidding business नहीं करेंगे मनसूर के साथ it was also agreed that in case of breach none of them would have recourse to a court of law for enforcement of their rights इस लाइन का क्या मतलब है कि कोई भी दूसरे के लाख legal action नहीं ले अच्छा मुझे बताईए क्या ये जो मनसूर जा रहा है क्या आरिफ जा रहा है आरिफ जा आरिफ ने दूसरी जगा जब जा रहा है तो अपना business सेल करके जा रहा है सेल अफ गुडविल यह सेल बिजनिस का केस तो नहीं है यह कंफर्म कर ले यह स्क्वेशन का सबसे हैं पॉइंट है क्या आरिफ जगा छोड़ के जो जा रहा है business को या गुडविल को सेल करने के बाद जा रहा है कि उसके बगार फ्रेंड्शिप बगारा की वज़ा से सबसीक्वेंटी डू एकनॉमिक डाउंटन और इफ इन अडिशन टू दा ओल्ड सिटी अरिया है जासो स्राटी तो सैल स्वीट्स और मुलतान रिवेस्टेशन पर आ गया मनसूर ने का भी तुम तो वादा करके गए थे कि दुबारा वापिस नहीं आओगे और उसने उसके खिलाफ केस फाइल कर दिया कहानी समझागी के नहीं सारी टुिस्ट भी समझा आ गए अब आगे चलबते हैं पहली रिवेस्टेशन वैदर आरिफ इस जस्टिफाइड इ दुबारा बिद्फ करने में जस्टिफट है आरिफ दुबारा आ के बिज्निस कर सकता है वो तो बाता करके किया था है मैं इधर नहीं आँगा कर सकता है क्योंकि वो अपनी ये गुड़ बिदू बेसरे नहीं नहीं करूंगा तो ये एग्रेमेंट इस टेट ओफ ट्रेड agreement in state of trade वाइड है इसलिए आरिफ वापेश आ सकता है आरिफ काम शुरू कर सकता क्योंकि agreement in state of trade वाइड है B what would be your answer in one above if Mansoor had bought the goodwill of आरिफ बिजनिस अगर goodwill को बेज के गया होता फिर नहीं आ सकता था फिर अब देखे रीजन ने पढ़ी था ना उसने सिरफ उसे मना किया हुआ है रेलवे स्टेशन बे old city में जाकर business कर सकता है तो one में आरिफ वापिस आ सकता है justified है क्यों क्योंकि इसने business को goodwill को sell ने किया two में आरिफ वापिस नहीं आ सकता क्यों क्यों कि इसने goodwill को sell कर दिया हुआ फिर कह रहे है वैदर मनसूर इस जस्टिफाइड इन फाइलिंग एस्टूर्ट इन दी कोर्ट अफ लाइन सेगिंड अब इस केस में पताईए क्या केस फाइल कर सकता है बिल्कुल अच्छा फस्ट वाले केस में फस्ट वाले केस में एगरिमेंट हुआ था केस फाइल कर सकता था फस्ट वाले फस्ट वाले में पूछ रहा हुआ है सैकिंड वाले में कर सकता है क्योंकि गुडविल खरीदी है तो इसका मतलब है यह रिस्टिक्शन वैलिड हो गई अब मनसूर के पास लीगल राइट आ गया कि वो रोक सके कि वो आरिफ को नहीं समझा रहे देखें पहले पार्ट यह बगार सेल पर्चेज किये आरिफ गया था फिर आरिफ हुआ वापिस आ गया क्या आरिफ हुआ वापिस आने से रोक सकते है रोक जा सकता क्यों नहीं रोक जा सकता है यह सेल बगुडविल हो पिर रोक जा सकता है ये दोनों में फरक समझाया कर नहीं अब यहां पर बताईए सेकंड में क्या मनसूर औरिफ को रोक सकता है क्यों कि मों बिजनिस सेल करके किया है सेकंड की बात कर रहा हूं रोक सकता है आरिफ वापिस आ गया क्या मनसूर आरिफ के खिलाफ legal action ले सकता है क्यों क्यों वह goodwill में अच्छे गया था अब यह agreement is state of trade का case नहीं है अब यह agreement is state of trade की exception का case है जो valid है यह agreement is state of trade की exception का case है जो valid है four what would be your answer in third above if both Arif and Mansoor had agreed to refer their dispute to arbitration and not to the court of law कैसा कर सकते हैं बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं अच्छा उन्होंने तो agree यह किया वा था third में थार्ड वाले case में कर बात करें कि हम एक तुस्ते किराब legal action नहीं लेंगे कोई तो यह agreement is state of legal proceeding थी यह वाइड इस case की सबसे खास बात पता है क्या है इसमें उसने agreement in state of trade और agreement in state of legal proceedings और दोनों को इकठा कर दिया दोनों को इकठा कर दिया पहले दो parts में agreement in state of trade का case है यह है agreement in state of trade का case यह उसकी exception यह agreement in state of legal proceeding यह उसकी exception कुछ समझा है वाद घर जाके आप इस case को दुबारा पढ़ना और attempt करना यह एक अच्छा case है कि नेक्स 27 तो रेस्लर्स गोगा शीदा अग्री तो प्ले रेस्लिंग मैच ओन दा कर दिया है वो दूसरी पार्टी को पास साथ देगा विनर वास्ट रेसीव रुपीस ट्वंटी थाउज़न आट अट विनर को ट्वंटी थाउज़न मिलेगे गोगा फेल टूपीर इन दा मैच और शीदा सूड हिम फार रुपीस फाइव थाउज़न तो जुर्माना दा करोगे अता करो पास साथ गोगा हावर रिफूस टू जी क्या ये वेजरिंग एगरिमेंट है सारा केस इस सेकुईसन पर खड़ा है क्या यह वेजरिंग एगरिमेंट है क्या पाटिस का रीएल इंट bottle क्या अन्रिलेटिट अटिस तो नहीं कुछ तैक कर रहे थी तो फिर यह गें ऑफ कमपेटिशन है यह गें ओफ और प्राइस competition है involving game of skill price price distribute करने की बात हो रही थी ना और जो नहीं आया वो penalty देगा तो यह agreement वेजरिंग agreement नहीं है इसका मतब है कि recovery करवाई जा सकती है यह बिलकुल ऐसी है जैसे एक बहुत से कप्ड़आँ दरजी से कहे भाय जान इणिसे पहले मेरे कप्ड़े सी देना अगर इसे पहले कप्ड़े ग्याश diva तो फिर आपको चॊप्ट साथ पर जुर्माना दा करना पड़ेगा अगर इसकी जूर्माना दा करना कि यह प्रेक्टिशन की बात हो रही है कोई खेल की स्पोर्ट की बात हो रही है और जीतने वाले कोई नाम मिलने की बात हो रही है आप ने कहा है अरियल इंट्रस्टा क्योंकि इसमेंगर यह कहते हैं कि जी गोगाशिदा का मैच हो रहा है लेकिन तमाश शाहियों ने आपसमें अग्री किया दो यह नौर्मली जब यह टीम्स क्रिकट टीम्स एक दूसरे का मुल्का दोरा करती है तो उसमें यह जब एग्रीमेंट पहले से हो चुका होता है उसमें यह क्लाज भी लिखी होती है अगर किसी वज़ा से आपने इंकार कर दिया हमारे मुल्क में आने से तो फिर आपको यह करते हैं कि एक पार्टी अगर अपने हिस्से का काम नहीं करेगी तो वो दूसरी पार्टी को डेमजिस पे करेगी इस क्या थी यह डिसाइड करना वेजरिंग अग्रिमेंट है के नहीं 28 ऑन फर्स लाइट उसानलेटीन बासित एगरे टू बाइफाइवंडर्ड ग्राम अगरे यह साब से कहा था और डिव डिट्व पर प्राइस कम हो के 62 होगी डिसकस्टा वालिटी ऑफप कॉंट्रेक्ट इस बोथ मासिन एट नहीं पूंट्रेंट नहीं इंट्रेंशन तो साइट अधा ट्रांशक्शन बाइंग डिफ्रेंस ब्विन कॉंटेक्ट प्राइस किसे घान दा मार्केट प्राइस बेडाओड मेकिह एनी डिलिवरी यह आप शुक्राइब यह और यह में में पूछा था यह क्या हो गया यह वेजिंग अग्रिमेट यह लेकिन अगर बहुता कि जी सेटल कर फिजिकल डिलिवरी के जरी सेसे इसे इसे तो सुरत में यह बैन ना होता है जी पहले लिगर पर दालेंगे कि वेजरिंग एग्रिमेंट्स और वाइट कि उसके बाद जिसें बेसें में लिखेंगे जी अपने साबित करना कि वेजरिंग एग्रिमेंट है थिर नीचे आपने के सक्सेड साबित करना कि वेजरिंग एग्रिमेंट 29 comment on enforceability of following agreements a Hamid promises to pay rupees 10,000 to Arif if it rained today and Arif promises to pay rupees 10,000 to Hamid if it did not waidable नहीं है waidable कहां से हा क्या वेजरिंग एग्रिमेंट है waid waidable तो होता है यह free concern नहीं होती जिसमें be an agreement to enter into a wrestling event in which winner was to be rewarded by the entire sale procedure of tickets यह वेजरिंग एग्रिमेंट इसके exception है क्या नाम था इसका price competition see Aasim agreed with Kasim to provide him credit to bet on cricket match with the stipulation that if Kasim won he will share half the proceed with Aasim अब देखें इसमें आपको पता चल ला है वेजरिंग एग्रिमेंट क्या है क्रिकट मैच पे बैट लगा और collateral क्या है loan देना अब आपको पता चल ला है केसमें clearly के party को पता है के नहीं पता कि लोन किस परफसल इस्तमाल होगा तो अब यह में एग्रिमेंट जो है bet on cricket वाला यह अगर वाइड है तो जो collateral transaction है वह भी वाइड लोन देने वाली लोन देने तो वेजरिंग एग्रिमेंट के साथ जितने भी related agreements होंगे जितने वेजरिंग के साथ related होंगे वेजरिंग के साथ collateral होंगे वो सारी के सारी वाइड होंगे डी साजिद और माजिद डिपॉस्टेट रुपीस 5000 इच विद नवाज फार बैटिंग विनर टू टेक होल अमाउंट साजिद वोन था बैट बड़ नवाज रिफ्यूस्ट रिफ्यूस्ट रूपे जुगा कराने लगे हैं मानत के तोर पे तुम्हारे पास पैसे रखे है वोग कहता है मैंने पैसे ने देन एगरिमेंट वैलिए रिकवरी हो सकती है वाइड अगरिमेंट में कोई रिकवरी नहीं हो सकती यह वेजरिंग अगरिमेंट इलिकल रहा है इनसीम एंड करेम डिपॉस्टिट रूपीस 5000 इच वारे बैट और ने कार्ड गेम नसीम अगरी कि में अगरिमेंटुकिंट अहलांकि स्वाइड करने दे लेकिन स्वा इसकी में वाइड करने थी वे जिरिंग के बैटिं Cole स्ट 3D तो यह को लेटर रौगिवरींट हो गया ने में कमेशन देंगे लेकिन जूक्त है मेंड वेजरिंग वाला था तो यह चले रांग्षिन brigय हैं यह हां वैजरिंग में वैजरिंग कि ट्रांच अजय नहीं है उनका वैजरिंग अगर हो गया अपस में, तो याद रखें, उसमें इन पार्टीस का रियल इंटरस्ट नहीं होता, रियल इंटरस्ट नहीं होता, F. नसीर इस गारडियन अफ कबीर, A माइनर, कबीर लॉस्ट बैट एंड नसीर पेड रूपी सैमन थासंट वर्मिस पॉक फॉट फ़र बैट, गार्डियन ने माइनर के पैसे दिये कबीर के कबीर शर्थ हाल चुका था क्या ये गार्डियन रिकवर करवा सकता है क्योंकि निसेस्ट्रिस ओफ लाइफ है ये नहीं जुआ कलियर चलिए ये थे हमारे क्वेस्टन्स इसके साथ ये आरे आजें के लिक्षे का टाम भी करतम होता है कैलो के लिए अपकी एसाइन्मेंट किया वाला चैप्टर फोर की नहीं अपने ए्टेम्ट करने और आपके बुक की ओपर टिक क्रॉस टिक क्रास जो भी आपने मा करना है ये वैना करनी है जिसके बुक पे ये टिक लगे हुए इसका मतलब उसने साइनमेंट की है और जिसके टिक ना लगे हुए तो बुक पे टिक नाल नहीं लगाना चाहते हैं तो साथ में एक खाली पेज ले ले वहाँ पे नमरिंग लिखके ना एमसी की नमबर 1234 जैसे एक्जाइम में सॉल्व करेंगे राइट लिखते हैं वो भी चलेगा वो भी चलेगा बुक पे माक कर ले या बुक नहीं करना चाहते हैं लादा पेज के उपर लेकिन रिटन फार्म में लाजमी आपने टेंट करके लाँ है कलियर आज का लैक्शन हमें खतम करते हैं आला हापीस